हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shaheen Syed, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे नरम मुलायम ladi pav, वो भी घर पर। इसको मैंने बिना Maida बिना सूजी के बनाया है। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, ये देखिए इतना सॉफ्ट और स्पंजी था ना, ये बिल्कुल मुंह में घुल रहा था। इसके साथ मैंने एक रेसिपी भी बनाई थी इसी ब्रेड का यूज़ करके। ये देखिए cheese stuffed garlic bread, जो कि इतना माउथ मेल्टिंग था ना कि आपके बच्चे इसको खाते नहीं थकेंगे। बिल्कुल चीज़ से लोडेड और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बोल लिया है, इसमें हम ऐड कर देंगे बिल्कुल कुनकुना सा गर्म दूध आधा कप, दो टीस्पून चीनी, डेढ़ चम्मच लिया था yeast. ये मैंने ऑनलाइन ऑर्डर किया था yeast. और इसको अच्छे से मिक्स कर ले ताकि चीनी घुल जाए। इसके बाद इसको कवर करके पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ देना है। पाँच से सात मिनट के बाद ये देखिए ये अच्छी तरह से फूल गया है। अगर ये फूल नहीं रहा है तो इसमें ब्रेड अच्छी तरह से एक्टिवेट नहीं होगा, आपने उसको तुरंत ही फेंक देना है। इसमें मैंने तकरीबन डेढ़ कप गेहूं के आटे का इस्तेमाल किया है, आप Maida भी ले सकते हैं। अच्छे से छान ले, आधा छोटा चम्मच नमक और ये yeast जो हमने एक्टिवेट किया है वो सब मैंने ऐड कर लिया है। इतना दूध काफ़ी नहीं होगा, थोड़ा सा मैंने पानी ऐड किया है यहाँ पे। और पानी ऐड करके आपने बिल्कुल नरम मुलायम सा आटा लगाना है। आटा बहुत ज़्यादा सख्त नहीं होना चाहिए, सॉफ्ट डो, ऐसा डो जो कि थोड़ा थोड़ा हाथ पे चिपक रहा हो। ये देखिए ऐसा। इसके बाद तीन से चार मिनट के लिए इसको इसी में मैंने गूंद लिया है। सरफेस के ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगा ले और एक टीस्पून भर कर मैंने लिया है ऑयल। आप इसके जगह पे butter ले सकते हैं। Butter रूम टेम्परेचर का एक टेबलस्पून ऐड कर ले। ये ऐड करते के साथ इसको आपने अच्छी तरह से मसल मसल के गूंद लेना है। थोड़े देर के बाद ये हाथ पे चिपकना बंद हो जाएगा और ये देखिए बिल्कुल स्मूथ सा एक डो बन के तैयार है। तकरीबन पाँच से सात मिनट मैंने गूंदा है इसको। तो अब हम इसको प्रूफिंग के लिए रख देंगे। तकरीबन कवर करके एक घंटे के लिए मैंने इसको किसी गर्म जगह पर रख दिया था। अगर एक घंटे काफ़ी नहीं है तो आप दो से तीन घंटा रख सकते हैं, बस वो फूल का डबल हो जाए। यहाँ पर मैंने इसको एक पंच लगाया है क्योंकि ये बहुत फूल गया था और हवा इसमें से निकल जाए, बट ये काफ़ी स्टिकी था और मेरे हाथों को चिपक रहा था, तो मैंने इसको निकाल लिया है अभी बाहर। थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करके मैंने इसको फिर से तीन से चार मिनट गूंद लिया था। अगर ये सरफेस पर चिपक रहा है तो थोड़ा सा ऑयल लगा ले एक टीस्पून और फिर इसको मसल के तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से गूंद ले। तो यहाँ देखिए बिल्कुल सॉफ्ट हो गया ये आटा, आप देख सकते हैं स्मूथ है। अब हम इसके पेड़े काट लेंगे। आप चाहें तो नाइफ़ से भी कट कर सकते हैं, नाइफ़ कटर आता है कट करने का, या फिर हाथों से ही मैंने तकरीबन नौ पेड़े तोड़ लिए। इस तरह से अंदर अंदर उसके क्रैक्स आपने टक इन कर लेने और बिल्कुल स्मूथ सा पेड़ा बना लेना है। तो पेड़ा ऊपर से उसमें कोई क्रैक्स नहीं रहे, ऐसा बना ले। नीचे मैंने ग्रीस कर लिया था ऑयल से, उसके बाद मैंने पेड़ा इसके ऊपर रखा है और फिर इसको कवर करके तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट छोड़ देंगे।
तो यहाँ पे 15 से 20 मिनट के बाद ये देखिए फूल गया ये अच्छी तरह से, एक दूसरे को स्टिक हो गया ये, बिल्कुल जैसे ladi pav होता है। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा दूध ब्रश कर लेंगे ताकि ऊपर से कलर ना अच्छा आ जाए इसको। इसके बाद मैंने oven 220 डिग्री पे ऑलरेडी प्री हीट करने के लिए रख दिया था। जब वो अच्छे से 10 मिनट प्री हीट हो जाए तो उसको मैंने अंदर रख के आधा घंटा बेक किया है। आधे घंटे के बाद मैंने ब्रेड बाहर निकाला है और उसको तुरंत ही कवर करके 15 मिनट के लिए छोड़ दिया था ताकि वो ड्राई नहीं हो। और ये देखिए नीचे से ऊपर से अच्छी तरह से सिक गया है ब्रेड, इतना नरम मुलायम स्पंजी सा है। हालांकि हमने इसको गेहूं के आटे से बनाया है। ये देखिए बिल्कुल सुपर सॉफ्ट, मुंह में घुल रहा था ये। आप चाहें तो इसी तरह से butter लगा के इसको चाय के साथ भी रेलिश कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर मैंने इसको निकाल लिया है और इससे हम एक रेसिपी तैयार करेंगे। ये देखिए मैंने ये मिनी ladi pav बनाया था। अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी चाहिए तो आप आटा, yeast और बाकी चीज़ों की क्वांटिटी को डबल कर सकते हैं। देखिए अंदर से कितनी सारी इसके अंदर पोर्स दिखाई दे रहे हैं, बहुत परफेक्टली ये ब्रेड बन के तैयार हो गया है। तो अब हम चलते हैं रेसिपी की तरफ। रेसिपी के लिए मैंने यहाँ पर तकरीबन 30 से 40 ग्राम लिया था अमूल का butter, क्योंकि हम garlicbread बना रहे हैं, चीज़ स्टफ्ड। 12 से 13 लहसुन की कलियाँ मिक्सर ग्राइंडर में क्रश करके ऐड कर ले। एक छोटा चम्मच लिया था ऑरेगानो और एक छोटा चम्मच लिया है चिली फ्लेक्स। थोड़ा सा मैंने इसमें बारीक कट करके हरा धनिया ऐड कर लिया है। इसको मैंने oven में माइक्रोवेव कर लिया था। आप चाहें तो पैन में थोड़ा सा गर्म भी कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए ये मेल्ट हो गया है और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें। आप ब्रेड को बगैर oven के कढ़ाई में भी बना सकते हैं। कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लें, नीचे नमक लगा लें और उसके अंदर ये ट्रे रख के ना मीडियम, लो मीडियम आंच पर उसको बेक कर ले जब तक वो ब्राउन नहीं हो जाता है। ब्रेड को बीच में से कट कर लिया है और हर ब्रेड के ऊपर ये butter और गार्लिक का मिक्सचर पहले अच्छे से लगा ले। इसके बाद मैंने बीच में चीज़ स्टफ़ किया था। मैंने चीज़ ब्रेड के अंदर स्टफ़ किया था। आप चाहें तो इसको इसी तरह हर ब्रेड के ऊपर चीज़ लगा के ओपन भी बेक कर सकते हैं। मैंने इसको फिर से कवर कर लिया है क्योंकि मैं अंदर स्टफ़ कर रही हूँ चीज़ को। आप चाहें तो अंदर पेरी पेरी मसाला या अंदर स्पाइसेस भी ऐड कर सकते हैं। मैंने अंदर से ऑलरेडी garlic butter लगाया था उसको स्पाइस अप करने के लिए। ऊपर से ये बचा हुआ पूरा butter garlic का जो मिक्सचर है वो पूरा लगा लिया है। ऑरेगानो स्प्रिंकल कर लिया है। थोड़ा सा मेरे पास पेरी पेरी मसाला था जो कि ऑप्शनल है, बस टेस्ट अच्छा आ जाए इसलिए मैंने ऐड किया है। और चीज़ स्प्रिंकल कर लिया है। 220 डिग्री पे मैंने अंदर रख लिया था इसको और तकरीबन मैंने 15 मिनट बेक करके बाहर निकाला है। ये देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है। चीज़ आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्टली मेल्टेड है अंदर बाहर से। तो मेरे बच्चों का तो ये फेवरेट में से बन गया है। आप भी ज़रूर ट्राई करिए होम मेड आटा ladi pav ki recipe with cheese garlic bread recipe. अगर आपको अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आप किस मुल्क से मेरा वीडियो देखते हैं ज़रूर कमेंट करके मुझे बताइएगा। तो बस आज के लिए इतना काफ़ी है। फिर मिलूंगी एक और नई और ताज़ा रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त। Thank you so much for watching my video. Take care, bye bye.